इस वीडियो में हम लोग देखने वाला है neutral वायर में हाथ रखने से shock नहीं होता है, क्यों? इसका पहले इलेक्ट्रिक shock मतलब क्या है वो जानना जरूरी है। जब आदमी इलेक्ट्रिक लाइन को पकड़ता है, टच करता है, उस टाइम में करंट फ्लो होता है, बॉडी के थ्रू करंट फ्लो होता है, ठीक है। इसी को बोलता है इलेक्ट्रिक shock. करंट फ्लो नहीं रहने से बॉडी के थ्रू वो इलेक्ट्रिक shock नहीं होता है, ठीक है, मतलब वो सेंस नहीं होगा इलेक्ट्रिक shock. कोई भी लोड को अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई करेंगे तभी जाके करंट फ्लो होता है, ठीक है ना। वैसे बॉडी का अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई होगा तभी करंट फ्लो होगा, shock होता है, ठीक है। वोल्टेज मतलब potential difference between two points, okay. ये जो आदमी है वो फेस वायर टच कर रहा है, ठीक है, और ये खड़ा है जी ग्राउंड पे, और अर्थ और neutral दोनों शॉर्ट है, जीरो वोल्ट है, ये फेस टू थर्टी वोल्ट। सो ये जो आदमी के अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई हुआ टू थर्टी वोल्ट अप्लाई हुआ, ठीक है। सो इसके वजह से क्या है, करंट फ्लो उसका बॉडी के थ्रू करंट फ्लो हो जा रहा है, सर्किट क्लोज हो जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसके shock हो जाता है, shock मारता है, ठीक है। वही आदमी अभी neutral वायर को टच कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, neutral और अर्थ शॉर्टेड है, ठीक है। सो दोनों जीरो वोल्ट, ठीक है। तो इसका दोनों पॉइंट के बीच में कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है। सो इसका, इसका बॉडी पे कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं हो रहा है, तो इसलिए करंट फ्लो नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर ये neutral के साथ जो अर्थिंग किया ना, वो अर्थिंग मान लीजिए अगर कट गया, ठीक है, तो क्या होगा, neutral में सम वोल्टेज रहता है, ठीक है, वो उसको हम जीरो करने के लिए अर्थिंग करता है। ये जो थ्री फेस का अनबैलेंस वोल्टेज है वो neutral में आता है, तो उसको अर्थिंग करने से वो जीरो हो जाता है, ठीक है ना। तो अगर ये कट गया तो neutral में कुछ वोल्टेज रहेगा, और ये अर्थिंग तो जीरो वोल्टेज है ये, तो इसका बीच में कोई टच करने से क्या है, वो पोटेंशियल डिफरेंस, वोल्टेज मतलब क्या है, potential difference between two points. तो वोल्टेज मतलब बॉडी को अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई हो जाता है, करंट फ्लो होता है, तो shock मारता है, ठीक है। ह्यूमन बॉडी 50 वोल्ट 10 मिली एम्पियर, मतलब थंब रूल्स हिसाब से shock नहीं होता, ठीक है। उसके ऊपर आए तो shock को सेंसिंग होगा, ठीक है ना। सो neutral अर्थिंग के साथ कनेक्ट रहेगा तभी shock नहीं होगा, ठीक है। सो इसलिए neutral अर्थिंग करना बहुत बहुत ज़रूरी है। और एक पॉइंट भी बोलता हूँ तभी आपको और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये फेस वायर है, ठीक है, ये फेस वायर एक वायर इधर भी जा रहा है और उसी फेस से इधर भी लेके जा रहा हूँ, ठीक है। ये दोनों वायर को एक आदमी पकड़ रहा है, ठीक है, ऊपर में हाथ से पकड़ रहा है, नीचे पैर में खड़ा है। तो क्या होगा, सेम पोटेंशियल, दोनों सेम पोटेंशियल है। सो इसमें कोई डिफरेंस नहीं, पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है, कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं हो रहा है, अप्लाई वोल्टेज नहीं है, ठीक है। तो इसकी वजह से करंट फ्लो भी नहीं रहेगा, shock भी नहीं होता है। जैसा आप देखा होगा ऊपर में जो ओवर हेड लाइन पे जो बर्ड्स वगैरह बैठता है ना, तो उसको shock नहीं होता, क्योंकि वो सेम एक ही लाइन में जो बैठता बैठता है उसका थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं है, ठीक है, इसकी वजह से shock नहीं होता है। Thank you.